हाय दोस्तों, मैं Er.Prayag Raj शर्मा। मैं आज बात करूंगा दोस्तों bituminous pavement layer part 19 के बारे में। तो आज हम देखेंगे दोस्तों कि ministry of road transportation and highway में air quality मेंटेन रखने के लिए इसमें कौन कौन से निर्देश दिए गए हैं कि air quality जब भी हम रोड कंस्ट्रक्शन का वर्क करें तो air quality में कोई भी उसका प्रभाव ना पड़े, उसके द्वारा कोई भी एयर पॉल्यूशन ना हो, तो उसके लिए इसमें कौन कौन से निर्देश दिए गए हैं, क्या बताया गया है निर्देश में, तो इसके बारे में आप देखिए। 3.1 में दोस्तों इसमें कहा गया है ministry of road transportation and highway में the contractor shall devise and arrange methods of working to minimize dust, gaseous or other airborne emissions and carry out the works in such a manner as to minimize adverse impacts on air quality। तो दोस्तों इसमें कहा गया है कि जो भी ठेकेदार रोड कंस्ट्रक्शन का वर्क करेंगे तो ठेकेदार धूल, गैसीय या अन्य वायु जनित उत्सर्जन को कम करने के लिए काम करने के तरीकों को विकसित और व्यवस्थित करेगा और कार्यों को इस तरह से करेगा कि वायु गुणवत्ता पर प्रतिकूल प्रभाव को कम किया जा सके, जो भी एयर पॉल्यूशन उसको कम किया जा सके और उस जो भी हम वर्क करें उसके द्वारा कोई भी हवा पर कोई भी उसका प्रभाव ना पड़े, प्रतिकूल प्रभाव जो है वो ना पड़े, तो उसको कम करने के लिए उसमें जो भी तरीके अपनाए जाएंगे तो उनका तरीका व्यवस्थित और विकसित करेगा और ठेकेदार करेगा और उनका उपयोग जो है साइड पे करेगा। इसके बाद दोस्तों इसमें बताया गया 3.2 में कि the contractor shall utilize effective water sprays during delivery, manufacture, processing and handling of materials when dust is likely to be created and to dampen stored materials during dry and windy weather. Stockpiles of variable materials shall be covered with clean tarpaulins with application of sprayed water during dry and windy weather. Stockpiles of materials or debris shall be dampened prior to their movement except where this is contrary to the specifications। तो दोस्तों इसमें कहा गया कि ठेकेदार मटेरियल के वितरण, निर्माण और प्रसंस्करण मतलब मैन्युफैक्चरिंग और प्रोसेसिंग और हैंडलिंग के दौरान प्रभावी पानी के स्प्रे का उपयोग करेगा जब भी वह रोड कंस्ट्रक्शन का काम करेगा, और जब धूल बनने की संभावना हो तो उसमें उसको गीला करने के लिए और शुष्क और हवा के मौसम के दौरान उसमें संग्रहित मटेरियल को, जो स्टोरेज मटेरियल है उसको नम करके उसको स्टोरेज करेगा और उसमें भुरभुरी मटेरियल के ढेरों को साफ त्रिपाल से ढक दिया जाएगा। जो भी ऐसा मटेरियल रहेगा जिसमें डस्ट पार्टिकल्स होंगे, जो जिसमें भुरभुरापन ज़्यादा होगा तो उनको त्रिपाल से ढका जाएगा और फिर साइड पे लाया जाएगा।
ट्रांसपोर्ट किया जाएगा, तो उसके बारे में इसमें बताया गया। और शुष्क और हवा के मौसम में छिड़काव वाले पानी का प्रयोग करना चाहिए। और मटेरियल या मलबे के स्टोर को उनको उपयोग से पहले गीला कर दिया जाना चाहिए ताकि सिवाय इसके कि यह भी निर्देशों के विपरीत है। और ये भी ध्यान देना चाहिए कि जो भी हम कार्य कर रहे हैं वो निर्देशों के अनुरूप है कि नहीं है। तो जो भी निर्देशित किया गया है स्पेसिफिकेशंस में, तो उनको उपयोग करते हुए हमको ये कार्य किया जाना चाहिए साइट पे। और दोस्तों इसके बाद 3.3 में any vehicles with an open load carrying area use for transporting potentially dust producing material shall have properly fitting side and tail boards. Materials having the potential to produce dust shall not be loaded to a level higher than the side and tail boards and shall be covered with a clean tarpaulin in good condition. The tarpaulin shall be properly secured and extended at least 300 mm over the edges of the side and tail boards. तो दोस्तों इसमें कहा गया है कि संभावित धूल पैदा करने वाली जो मटेरियल के परिवहन के लिए उपयोग किए जाने वाले खुले भार वाले व्हीकल्स हैं, जो वाहन है, वो तो भार जो खुले भार वाले जो ओपन व्हीकल्स हैं, जो ओपन लोड कैरिंग व्हीकल्स हैं, उनको क्षेत्र वाले किसी भी वाहन में उचित रूप से फिटिंग साइड और टेल बोर्ड होना चाहिए। और टेल बोर्ड के द्वारा ताकि हम वो जो भी धूल पैदा करने की क्षमता रखने वाली मटेरियल को साइड और टेल बोर्ड से अधिक स्तर तक लोड नहीं किया जाना चाहिए। जितना उसका टेल बोर्ड है उसी के बराबर ही उसको लोड किया जाना चाहिए। और अच्छी स्थिति में एक साफ त्रिपाल से ढका होना चाहिए, कवर किया जाना चाहिए और त्रिपाल को ठीक से सुरक्षित किया जाना चाहिए। और साइड और टेल बोर्ड के किनारों पर कम से कम 300 mm तक बढ़ाया जाना चाहिए। जो भी हम त्रिपाल उसमें ढकेंगे वो 300 mm तक उसको टेल बोर्ड या साइड के जो भी हम डंपर यूज करते हैं या कि हाईवा यूज करते हैं, तो हाईवा या डंपर के जो टेल बोर्ड से रहते हैं उनके 300 mm तक उसको बढ़ाया जाना चाहिए, त्रिपाल को इस प्रकार से ढका जाना चाहिए। <clears throat> इसके बाद दोस्तों इसमें 3.4 में कहा गया है कि the in the event that the contractor is permitted to use gravel or earth roads for haulage, he shall provide suitable measures for dust pollution if these are in the opinion of the engineer necessary. Such measures may include sprinkling water on the road's surface at regular intervals. तो दोस्तों इसमें कहा गया है कि यदि ठेकेदार को ढुलाई के लिए बजड़ी या मिट्टी की सड़कों का उपयोग करने की अनुमति है, यदि हम कोई भी ठेकेदार है, यदि वो बजड़ी ले जा रहा है कि मिट्टी ले जा रहा है, तो उसको वहाँ से वो परमिट है, उसको हॉलेज करने के लिए, तो वह धूल को कम करने के लिए उपयुक्त उपाय करेगा उसमें, ताकि जो भी है एयर पॉल्यूशन वहाँ ना हो, air quality को प्रभावित ना हो करे, कोई भी ऐसा काम नहीं करेगा ठेकेदार। तो वह धूल को कम करने के लिए उपयुक्त प्रयास उपाय जो है वो करेगा। और यदि ये इंजीनियर की राय में आवश्यक है तो इस तरह के उपायों में नियमित अंतराल पर सड़क की सतह पर पानी का भी छिड़काव शामिल हो सकता है कि एक रेगुलर इंटरवल में हम रोड सरफेस पर वाटर स्प्रिंकलिंग करें, ताकि वहाँ जो भी डस्ट है वो डस्ट के कारण जो आने जाने वाले लोगों को उसके कारण जो है कोई भी प्रभाव ना पड़े। तो उसके लिए दोस्तों उसमें हमको एक रेगुलर इंटरवल में स्प्रिंकलिंग करना पड़ेगा। तो ये जो है निर्देश ठेकेदारों के लिए इसमें दिया गया है कि जो भी ठेकेदार रहेंगे साइड में जो वर्क करेंगे तो उनके लिए इसमें एयर पॉल्यूशन को कम करने के लिए, air quality को बनाए रखने के लिए इसमें बहुत सारे निर्देश दिए गए हैं दोस्तों। तो इनका पालन जो कॉन्ट्रैक्टर होंगे वो ज़रूर करें, ताकि जो एयर पॉल्यूशन है उसको कम किया जा सके। और साइड पे एक इंटरवल में वाटर का स्प्रिंकलिंग करवाएं, वाटर का छिड़काव करवाएं, ताकि जो साइड पे डस्ट होती है, धूल होता है, तो वो धूल के कारण जो आजू बाजू जो भी साइड में दोनों तरफ रोड के खेत होते हैं, खलियान होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं, तो उनका जो है उनको नुकसान ना हो डस्ट के कारण। तो इस चीज़ का भी दोस्तों जो भी वहाँ इंजीनियर्स होंगे तो पालन ज़रूर करें। और जब भी साइड में वर्क करें रोड कंस्ट्रक्शन का, तो air quality को मेंटेन करने के लिए ये सभी नियमों का, निर्देशों का पालन ज़रूर करें। तो इसके लिए इसमें बताया।